राजाओं का वृत्तान्त दूसरा भाग अध्याए एक अहज्या की मृत्यू और बिमार हो गया तब उसने दूतों को यह कह कर भेजा कि तुम जाकर एकरोन के बालजबूब नाम देवता से यह पूछाओ कि क्या मैं इस बिमारी से बचूंगा की नहीं तब यहवा के दूत ने तिश्बी एलियाह से कहा उठकर शोमरोन के राजा के दूतों से मिलनों को और उनसे कहा क्या इसरायल में कोई परमिश्वर नहीं जो तुम एकरोन के बालजबूब देवता से पूछने जाते हो इसलिए अब यहवा तुमसे यो कहता है कि जिस पलंक पर तूपड़ा है उस पर से कभी न उठेगा परं तू मर ही जाएगा तब एलियाह चला गया अहज्या के दूत उसके पास लवटाए तब उसने उनसे पूछा तुम क्यो लवटाए हो उन्होंने उससे कहा कि एक मनुष्य हमसे मिलने को आया और उसने कहा कि जिस राजा ने तुमको भेजा उसके पास लवट कर कहो यहवा यो कहता है कि क्या इसरायल में कोई परमिश् जो तू एक्रोन के बालजबूब देवता से पूछने को भेचता है, इस कारण जिस पलंग पर तू पड़ा है उस पर से कभी न उठेगा, परंतु मर ही जाएगा। उसने उनसे पूछा, जो मनुष्य तुमसे मिलने को आया और तुमसे ये बाते कही उसका कैसा रंग रूप था, उन्होंने उसको तर दिया कि वह तो रोवार मनुष्य था और अपनी कमर में चमडे का फेटा बांधे हुआ था। उसने कहा वह तिश्पी एलियाह होगा, तब उसने उसके पास पचास सिपायों के एक प्रधान को उसके पचासो सिपायों समेथ भेजा। प्रधान ने उसके पास जाकर क्या देखा कि वह पहाड की चोटी पर बैठा है, और उसने उससे कहा हे परमिश्वर के भक्त, राजा ने कहा है कि तू उतरा। इलियाह ने उस पचास सिपायों के प्रधान से कहा, यदि मैं परमिश्वर का भक्त हूँ, तो आकाश से आग गिर कर तुझे तेरे पचासो समेथ भस्म कर डाले। तब आकाश से आग उत्री और उसे उसके पचासो समेथ भस्म कर दिया। फिर राजा ने उसके पास पचास सिपायों के एक और प्रधान को पचास सिपायों समेथ भेज दिया। प्रधान ने उससे कहा, हे परमेश्वर के भक्त, राजा ने कहा है कि फूर्ती से तू उतरा। एलियह ने उतर दे कर उनसे कहा, यदि मैं परमेश्वर का भक्त हूँ, तो आकाश से आग गिर कर तुझे तेरे पचासो समेथ भस्म कर डाले। तब आकाश से परमेश्वर की आग उतरी और उसे उसके पचासो समेथ भस्म कर दिया। फिर राजा ने तीसरी बार पचास सिपायों के एक और प्रधान को पचासो सिपायों समेथ भेज दिया। और पचास का वह तीसरा प्रधान चड़कर इलिया के सामने घुतनों के बल गिरा। और गिलगडा कर उसने उससे कहा, हे परमेश्वर के भक्त, मेरा प्रान और मेरे इन पचासो दासो के प्रान तेरी दुरुष्टी में अनमोल ठहरे। पचास पचास सिपायों के जो दो प्रधान अपने अपने पचासो समेथ पहले आये थे, उनको तो आगने आकाश से गिर कर भस्म कर डाला। परम्तु अब मेरा प्रान तेरी दुरुष्टी में अनमोल ठहरे। तब यहवा के दूत ने एलियाह से कहा उसके संग नीच जा, उससे मत डर। तब एलियाह उठकर उसके संग राजा के पास नीच गया, और उसने कहा यहवा यो कहता है कि तुने तो एक्रोन के बालजबू देवता से पूछने को दूत भेजे थे, तो क्या इस्रायल में तु पूछ सके, इस कारण तु जिस पलंग पर पड़ा है, उस पर से कभी न उठेगा, परंतु मर ही जाएगा। यहवा के इस वचन के अनुसार, जो एलियाह ने कहा था, वह मर गया, और उसके संतान न होने के कारण, यहो राम उसके स्थान पर यहुदा के राजा, यहो शापात के पुत्र यहो राम के दूसरे वर्ष में राज्य करने लगा, अहज्या के और काम जो उसने किये, वहां क्या इस्राइल के राजाओं के इतिहास की पुस्तक में नहीं लिखे है?